हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में one of the most important topic for options trader उसके ऊपर बात करने जा रहे हैं। और आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं PCR RATIO के ऊपर। तो यहाँ पे सबसे पहले हम देखेंगे कि pcr ratio होता क्या है, इसको हम कैलकुलेट कैसे करेंगे और फिर इसका इस्तेमाल हम ऑप्शंस ट्रेडिंग और फ्यूचर्स ट्रेडिंग में कैसे कर सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे हम ये भी एनालाइज करेंगे कि क्या वाकई पीसीआर लेवल का इस्तेमाल हम ऑप्शंस और फ्यूचर्स ट्रेडिंग में कर सकते हैं या फिर पीसीआर के बारे में ऐसे ही हाइप बनाया जा रहा है। तो चलिए यहाँ पे हम डिटेल से समझते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देखते हैं कि हमें पीसीआर लेवल कैलकुलेट कैसे करना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए हम एनएससी के ऑप्शन चेन पे आना चाहेंगे। यहाँ पे देखिए हमने एनएससी का ऑप्शन चेन ओपन कर लिया। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो कॉन्ट्रैक्ट है आपका ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल वाला कॉन्ट्रैक्ट है, क्योंकि थर्टीन अप्रैल वाला कॉन्ट्रैक्ट पहले ही एक्सपायर हो गया। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट सेलेक्ट करने के बाद पेज के बॉटम में आएंगे एनएससी के ऑप्शन चेन में, और यहाँ पे पेज के बॉटम की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपको ऊपर में कॉल्स और पुट दिखेगा और यहाँ पे आपको ओआई पे ध्यान देना है। कॉल्स की तरफ जो ओआई दिख रहा है देख सकते हैं स्क्रीन पे, मैंने हाईलाइट कर दिया, ये ओआई दिख रहा है। पुट की तरफ आपको ये ओआई दिख रहा है। तो सबसे पहले समझते हैं put call ratio होता क्या। Put call ratio को अगर आपको फाइंड करना है तो यहाँ पे सिंपली क्या होता है, पुट डिवाइडेड बाय कॉल, इसी का रेशियो निकालते हैं। तो पुट का हम कौन से डेटा को लेते हैं और कॉल के कौन से डेटा को लेते हैं। अगर आप यहाँ पे डेटा की बात करें तो यहाँ पे हम सबसे पहले ऊपर में रखते हैं पुट के ओआई को डिवाइडेड बाय कॉल ओआई, और उसके बाद इसके बाद जो भी रेशियो निकलता है क्या होता है हमारा pcr ratio यही आता है। तो चलिए यहाँ पे हम कैलकुलेट करते हैं पीसीआर लेवल ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल 2022 वाले ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट में। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले पुट की तरफ आना चाहेंगे। पुट की तरफ ओपन इंटरेस्ट कितना है, यहाँ पे आपको दिख रहा है four two seven seven five two, ये नंबर ऑफ ओपन इंटरेस्ट है। कॉल की तरफ अगर हम बात करें तो ओवरऑल ट्वेंटी फर्स्ट वाले कॉन्ट्रैक्ट में कितना ओपन इंटरेस्ट है आपका seven nine five six four five, ये अमाउंट ऑफ ओपन इंटरेस्ट है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले किसको रखना, पुट वाले को रखना है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले पुट वाले को रखते हैं four two seven seven five two divided by call वाले की तरफ रखना है seven nine five six four five, और इसको अगर आप डिवाइड करोगे तो आपका आएगा जीरो पॉइंट फाइव थ्री के करीब। इसका मतलब क्या है कि अभी ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल वाले कॉन्ट्रैक्ट का जो स्ट्राइक प्राइस है, रिपीट, अब इसका क्या मतलब है, इसका मतलब यह है कि ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल वाले जो ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट है उसका पीसीआर लेवल क्या है जीरो पॉइंट फाइव थ्री। अब पीसीआर लेवल तो हमने कैलकुलेट कर लिया, अब zero point five three PCR level हमें क्या हिंट और इंडिकेशंस देता है उसके ऊपर बात करते हैं, उसको समझते हैं।
तो सबसे पहले मैं PCR लेवल का आपको एक रेंज बताना चाहूँगा। PCR लेवल का जो जनरल रेंज रहता है जीरो से टू के बीच में रहता है, टू से ऊपर भी निकलता है लेकिन वो बहुत रेयर केस में निकलता है। जनरली आपको जीरो से टू के बीच में ही लगभग आपको 90 टू 95% टाइम्स PCR ratio इसी के बीच में मूव करता हुआ दिखेगा। तो इस रेंज के बीच में अलग-अलग लेवल्स आते हैं, अलग-अलग लेवल्स पे PCR आने का मतलब क्या होता है वो हम समझेंगे। उससे पहले यहाँ पे हम ये भी देखते हैं कि PCR लेवल हमें क्या कुछ बताता है। तो यहाँ पे हमने ओपन इंटरेस्ट के बेसिस पे PCR लेवल निकाल लिया और उसके रेंज को भी आइडेंटिफाई कर लिया। तो यहाँ पे क्वेश्चन उठता है, क्या हम सिर्फ OI के बेसिस पे ही PCR लेवल निकाल सकते हैं, pcr ratio निकाल सकते हैं, या फिर कोई और मेजरमेंट का तरीका है? तो यहाँ पे आपके सामने एक और मेजरमेंट का तरीका है, लेकिन जो मोस्ट पॉपुलर है और जो मोस्ट नोन है वो है OI के बेसिस पे। अगर आपसे कोई pcr ratio ऐसे पूछता है तो वो जो pcr ratio आपको बताएगा वो OI के बेसिस पे ही बताएगा। अगर कोई दूसरे लेवल के बेसिस पे अगर हम pcr ratio निकालते हैं तो वहाँ पे आपको स्पेसिफिक मेंशन करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे आप एक और चीज़ यूज़ कर सकते हैं, चेंज इन OI। OI के बेसिस पे तो सबको पता है, जो स्टॉक मार्केट में बिगनर्स हैं उनको भी पता है, जो एडवांस लेवल पे आ गए उनको भी पता है। लेकिन चेंज इन OI के बेसिस पे बहुत कम लोग pcr ratio निकालते हैं। तो चेंज इन OI का नंबर यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा, ये आपको लाइव मार्केट में ही नंबर मिलेगा। एनएसई की वेबसाइट पे नीचे में आ जाएंगे, लाइव मार्केट में आपको नंबर मिल जाएगा। तो यहाँ पे भी पुट की तरफ भी जो चेंज इन OI है वो आपको ऊपर की तरफ रखना पड़ेगा, यानी पुट की तरफ जो आपको चेंज इन OI दिखेगा डिवाइडेड बाय कॉल की तरफ चेंज इन OI दिखेगा। तो इसके बेसिस पे भी आप यहाँ पे pcr ratio निकाल सकते हैं। pcr ratio निकालने का दो तरीका है। सबसे पहले OI के बेसिस पे put OI divided by call OI। दूसरा तरीका है कि आपका पुट चेंज इन OI, हम COI लिख देते हैं, divided by call COI, that means change in open interest. तो इसके बेसिस पे भी आप निकाल सकते हैं। एक और वॉल्यूम का तरीका, लेकिन वॉल्यूम का तरीका सही नहीं है, उसको आप इग्नोर ही कर दीजिए। तो दो तरीका है, चेंज इन OI के बेसिस पे और OI के बेसिस पे, लेकिन मोस्ट पॉपुलर और जो मोस्ट यूज किया जाने वाला है वो है OI के बेसिस पे। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले OI के बेसिस पे ही निकालना, उसके बाद आप चेंज इन OI के बेसिस पे भी निकाल सकते हैं कंफर्मेशन चेक करने के लिए। इससे आपका जो भी डिसीजंस लेंगे उसका एक्यूरेसी लेवल ऑल इंक्रीज हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे हमने देख लिया कि हम PCR लेवल तो हम ईजिली आइडेंटिफाई कर लेंगे ऑप्शन चेन में आके। यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि आप डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट का भी देख सकते हैं। जो जनरल टर्म्स में हम देखते हैं नियरेस्ट कॉन्ट्रैक्ट का देख सकते हैं ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल का, लेकिन यहाँ पे आप मंथली पे भी जा सकते हैं। हम ट्वेंटी एट अप्रैल का भी pcr ratio निकाल सकते हैं। देख सकते हैं मंथली में आपको पुट की तरफ ये दिख रहा है और कॉल की तरफ ये दिख रहा है। तो यहाँ पे पुट का जो नंबर है वो रख दीजिए और कॉल का जो नंबर है वो रख लीजिए। मंथली में अगर आप आएंगे तो इसका pcr ratio आपको लगभग वन से ज़्यादा दिखेगा, क्योंकि पुट की तरफ OI ज़्यादा है। तो मंथली में आपको जनरली PCR ज़्यादा दिखता है और जैसे जैसे नज़दीक आते जाता कॉन्ट्रैक्ट उसका जो PCR है वो थोड़ा सा कम दिखता है। तो अलग-अलग लेवल का PCR क्या हमें क्या हिंट और इंडिकेशन देता है, चलिए उसको हम समझते हैं।
तो यहाँ पे हम पीपीटी पे आ गए और सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि PCR लेवल हमें क्या बताता है। तो PCR लेवल हमें ये बताता है कि मार्केट में कब ग्रीड है और कब फियर है, यानी मार्केट में आपको कब डरना चाहिए, किस लेवल पे आने के बाद आपको डरना चाहिए और कहाँ पे आपको ग्रीडी बनना चाहिए, यानी कहाँ पे आपको लालची बनना चाहिए और कहाँ पे आपको माल उठाना चाहिए, वो एक आपका इंडिकेशंस दे देता है। और कभी-कभी मार्केट अगर आपका अभी 17,500 लेवल पे ट्रेड कर रहा है अप्रैल के मंथ में 2022 में, तो कभी-कभी सेम लेवल पे आने के बाद मार्केट आपका फियरफुल हो जाता है, यानी सत्रह पाँच सौ, सत्रह आठ सौ पे आने के बाद मार्केट आपका फियरफुल हो जाता है, इन मार्केट में बहुत ज़्यादा डर हो जाता है, उस टाइम पे आपको माल डंप करना, माल उठाना नहीं है। कभी-कभी आपको सत्रह पाँच सौ के लेवल पे आने के बावजूद भी मार्केट में बहुत ज़्यादा ग्रीडी हो जाता है, बहुत ज़्यादा ग्रीड होता है, बहुत ज़्यादा डिमांड रहता है, तो उस टाइम पे आपको माल उठाना होता है। तो PCR लेवल वही बताता है कि कौन से लेवल पे कब मार्केट में आपको ग्रीडी बनना है और कब मार्केट से आपको डरना है, और ये चीज़ आना चाहिए। और यही चीज़ ट्रेडिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अगर आपको ये नहीं पता है कि मार्केट से हमें कब डरना, कब हमें मार्केट में पोजीशंस नहीं लेना, कब बाई नहीं करना, कब सेल नहीं करना, ये चीज़ अगर आप सीख जाते हैं तो लगभग आपका जो भी ट्रेड लेंगे उसका एक्यूरेसी लेवल 50% ऑलरेडी हो जाएगा। तो चलिए अब यहाँ पे हम एक टेबल को देखते हैं और उसके बेसिस पे समझते हैं कि अलग-अलग लेवल पे PCR लेवल का आने का क्या मतलब है। तो यहाँ पे अब आपको एक टेबल दिख रहा होगा। सबसे पहले ये जो रेंज है वो PCR का रेंज है। अगर PCR इस रेंज में आता है तो यहाँ पे क्या हमें करना चाहिए। सबसे पहले PCR अगर आपका 1.7 या फिर 1.8 आ गया, इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि 175 पुट राइटर के अगेंस्ट आपके 100 कॉल राइटर्स हैं, मतलब पुट राइटर्स क्वांटिटी बहुत ज़्यादा, मतलब मार्केट ओवर बॉट हो चुका है, यानी मार्केट में खरीदारी करने वाले लोग बहुत ज़्यादा हैं। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद जनरली प्रॉफिट बुकिंग आता है, यानी लोग वहां से बेचना स्टार्ट करते हैं। तो जैसे ही PCR आपको 1.75 या 1.8 पे दिखे, मार्केट बहुत ही ज़्यादा ओवरबॉट है और यहाँ पे आपको फ्रेश बाई नहीं करना है, जो भी माल आपने उठाया उसको डंप करना, उसको बेचना है, और वहाँ पे आप चाहो तो फ्रेश बिकवाली भी कर सकते हो, नीचे की तरफ भी जा सकते हो, क्योंकि मार्केट वहाँ से बहुत जल्द नीचे की तरफ आएगा। तो ये आपको ओवरबॉट मार्केट को इंडिकेट करता है और ये हमें बहुत ही ज़्यादा बियरिश साइन देता है। ठीक है, पहला रेंज याद रखना 1.75, 1.8, ये आपको जल्दी नहीं मिलेगा, बुलिश मार्केट में ही मिलेगा। जैसे आपका 2020 से लेके 2021 के बीच में कोरोना के टाइम में था, उस टाइम पे मार्केट आपको यहाँ पे मिलेगा। अदरवाइज जनरल कंडीशन मार्केट आपको इस लेवल पे मिलेगा भी नहीं। दूसरा आता PCR लेवल अगर आपको 1.60 के आसपास दिखे तो ये भी दिखा रहा है कि मार्केट आपका एक्सट्रीमली ओवरबॉट है, यानी यहाँ पे मार्केट कुछ ज़्यादा ही बुलिश हो गया है, और ये भी हमें बियरिश साइन देता है। उतना ज़्यादा बेयरिश साइन तो नहीं देता, लेकिन ये भी बेयरिश साइन देता है, आपको वार्न करता है कि मार्केट यहाँ से भी नीचे गिर सकता है। मार्केट का जो PCR लेवल है 1.7 या 1.8 पे नहीं जा सकता, 1.6 से ही नीचे गिर सकता है।
तो 1.6 पे PCR है, फिर भी आपको सतर्क हो जाना है और यहाँ पे जो भी आपने प्रॉफिट लिया है या जो भी आपने पोजीशंस बनाया है उसको आपको बुक करना है, प्रॉफिट बुक करना और मार्केट से निकलना है, यानी मार्केट से हल्का होना है। और ये किसी भी लेवल पे आ सकता है, कभी-कभी आपके नीचे के लेवल पे भी आ सकता है, कभी-कभी ऊपर के लेवल पे भी आ सकता है। अगर PCR लेवल आपका 1 है, that means to neutral है, PCR लेवल यहाँ पे हमें कोई साइन नहीं दे रहा, ना ही मार्केट आपका ओवरबॉट है, ना ही ओवरसोल्ड मार्केट है। PCR लेवल 1 है मतलब न्यूट्रल मार्केट है। यहाँ पे अगर बायर्स एंट्री करते हैं मार्केट ऊपर जाएगा, सेलर्स एंट्री करते हैं मार्केट नीचे भी जा सकता है। अगर PCR लेवल 0.75 है, इसका क्या मतलब है? 0.75 PCR का मतलब ये है कि आपके 75 पुट राइटर्स के अगेंस्ट 100 कॉल राइटर्स मौजूद है, मतलब पुट राइटर्स क्वांटिटी कम है और ये दिखा रहा है कि मार्केट में एक्सेसिव बियर्स आ गए, यानी बहुत ज़्यादा बिकवाली मार्केट में हो रहा और ये बुलिश साइन देता है। इसके बाद मार्केट आपका रिवर्सल लेके ऊपर की तरफ जा सकता है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक और लेवल देखना है। अगर PCR लेवल आपका 0.6 से 0.65 के बीच में आ गया तो ये आपका एक्सट्रीमली ओवरसोल्ड मार्केट है। जब भी आपको यहाँ पे दिखे आप आंख बंद करके माल उठाओ, ये टाइम है जहाँ पे आपको मार्केट में ग्रीड लाना है, लालची बनना है। और जब PCR लेवल 1.7 या 1.8 पे आए, यहाँ पे आपको फियरफुल बनना है, यानी यहाँ पे आपको डरना है मार्केट से। तो 0.6 या 65 पे बहुत कम देखने को मिलेगा, अगर देखने को मिलता है तो यहाँ पे आप माल उठा सकते हो, ये आपका बुलिश हिंट और साइन देता है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, डिफरेंट मार्केट कंडीशन में PCR का जो लेवल है वो चेंज हो जाता है। ये आपका न्यूट्रल मार्केट में, लेकिन अगर बियरिश मार्केट है, जैसे अभी आपका सेंटिमेंट स्लाइटली बियरिश है, आपका इन्फ्लेशन है, रशिया यूक्रेन के बीच में कॉन्फ्लिक्ट है, ग्लोबल मार्केट में इंटरेस्ट रेट हाइक हो रहा है, ये आपका बियरिश मार्केट है। यहाँ पे अगर आपको PCR 0.6 या 65 पे दिखता है तो ये आपका एक्सट्रीमली ओवरसोल्ड काउंट नहीं होगा, ये आपका ओवरसोल्ड काउंट होगा लेकिन एक्सट्रीमली ओवरसोल्ड काउंट नहीं होगा। तो डिफरेंट मार्केट कंडीशन में PCR लेवल चेंज भी हो जाता है। तो यहाँ मैं आपको एक एग्जांपल बताना चाहूँगा। कुछ दिन पहले मार्केट आपका पंद्रह पाँच सौ के लेवल पे आ गया था। उसके बाद बहुत सारे लोगों का कहना था कि मार्केट यहाँ पे पंद्रह हज़ार जाएगा, चौदह नौ सौ करीब जाएगा, लेकिन PCR लेवल हमें बता रहा था कि मार्केट एक्सट्रीमली ओवरसोल्ड है, यहाँ पे बाई करने वाला जोन है। और जो भी लोग PCR लेवल को ध्यान में रखते हुए बाय किए होंगे, उसके बाद देखिए मार्केट वहाँ से ऑल द वे 18,000 के लेवल तक गया था, फिर वहाँ से गिरा था। और जैसे मार्केट 18,000 के लेवल पहुँचा, PCR बता दिया कि मार्केट ओवरबॉट हो चुका है, वहाँ से मार्केट हल्का होगा, फिर मार्केट वहाँ से देखिए 500 पॉइंट का ऑलरेडी गिरावट दिखा दिया। तो PCR लेवल हर एक लेवल पे बताता है कि मार्केट ओवरबॉट है या फिर ओवरसोल्ड है, और ये आपको ऑप्शंस और फ्यूचर्स में ट्रेडिंग डिसीजन लेने में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। तो इसके बेसिस पे आप आसानी से फ्यूचर ऑप्शंस में ट्रेडिंग ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। सो, इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ डाउट या कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट को लेके। जय हिंद।